तो सर ध्यान से देखें तो मैंने कहा था सर इस चेप्टर के अंदर एक यह टॉपिक है कंप्लीट अगले पढ़ाओ पे आ गया है कौन सा बिजनस परचेश सर टिक कर लेते हैं इस पर अरे अगला बिजनस परचेश बिजनस परचेश और सर यह इतना इंट्रस्टिंग है ना बिजनस परचेश पर तो प्रिश थैस इस ही थे मैं तो आपके है कि तिस नमबर का सवाल पूछा जाएंगा एक सहाम को जो आपका expansion एक चैप्डर वो भी बिजनस पर चेश है लिए मोग जो है वो भी बिजनस पर चेश है ती सिसवाल पूछा जाएंगा इस विश्य का इश्य प्रइस 10% premium पे था तो 11 हो गया था ईशा 10 रुपय वाला share 10% premium यानि face value में premium को add on कर देंगे ठीक है अब सर business purchase का definition बताओ आप देखना example मैं आपको एक business की कहानी बता रहा हूँ पुरानी balance sheets के थूप यह थोड़ा में जल्दी समझ में आता है चलिए मैंने लिखा यहां सर मैंने यहां लिखा balance sheet और you know यह liability होता है और यह asset होता और यह balance sheet है PQR Limited की पी क्यू आर लिमिटेड की balance sheet है यह सर पी क्यू आर लिमिटेड की balance sheet है यह यह सर अब इस balance sheet के अंदर का बता देता हूं share capital दो लाक रुपए reserve and surplus तीन लाक रुपए क्रेडिटर क्रेडिटर पांच लाक रुपए balance sheet का total दस लाक रुपए तो सर इधर भी कितना आएगा दस लाक रुपए यहां क्या क्या जानकारी है सुन लो सर बिल्डिंग बिल्डिंग पांच लाक रुपए डेटर एक लाक रुपए कैश पचास अजार रुपए फर्नीचर तीन लाक रुपए यह आपके पास जानकारी है अभी कितने हो गए सर अभी भी पचास अजार की कमी पड़ रही है बैंक डाल देते हैं बैंक पचास अजार अब हुआ यह कि एक वेक्ति जो बहुत पैसे वाला है जो कि पहले से ही किसी ना किसी कंपनी का ओनर है सर यह किस कंपनी का ओनर है बता देते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड का इसने फैसला किया कि यह इस कंपनी को परचेस करेगा तो कंपनी को परचेस करने का मतलब यह है कि उस कंपनी के आपको एसेट्स और लाइबिलिटी ले लेना है अगर आपने एसेट्स और लाइबिलिटी किसी भी कंपनी का ले लिया तो माना जाएगा आपने कंपनी को परचेस कर लिया है तो सर इस company को खरीदेगा तो assets और liability लेकिन एक बात ध्यान रखना है सर कि assets और liability को खरीदते time पे ये दोनों part share capital और reserve and surplus assets liability का हिस्सा नहीं होता है share capital और reserve and surplus liability का हिस्सा नहीं होता है यानि जब ये खरीदेगा इस company को तो इसके सारे assets ले लेगा और liability में इन दोनों के अलाबा लेगा माने लो अगर debenture होता तो debenture भी ले लेता है any liability, creditor, outstanding, debenture, bank loan, bank overdraft कोई भी होगा सब लेगा ये लेने का मतलब इसकी जिम्मेदारी हो जाएगी इसमें से बस ये दोनों उठके चले जाएगे भाई मालिक गाइब हो जाएगा, इस जिखे पर कौन बैठ जाएगा आके, ये बैठ जाएगा, हो जाएगा इसका business तो भाईया, ये इस business को खरीदने की बात कर रहा है, बड़ी बड़ी बाते तो अब ये business को खरीदेगा, तो पहले पैसा तै करके बताएगा के भाई, मैं तिरे को कितने का खरीद हूँ, एक particular amount तै करके बताएगा, और जो amount तै करके बताएगा, उसको बोला जाएगा, कि इसने इस company को उतने रुपे में खरीद लिया, और इसको थोड़ा सा घुमा फ लब, जितने का इसका खरीद लिया, सारा company उसे बोलते हैं, purchase consideration, आप simple सा, क्योंकि purchase consideration एक technical word है, तो बच्चे उलद जाते हैं, सर ये purchase consideration नहीं आ रहा, बई simple सी बात है, आप सबची लेने भी जाते हो, आलू खरीद के लाते हो, 10 रुपे किलो आलू है, 10 रुपे दिया, 10 रु consideration, यानि जितने का समान आप खरीद रहे हो, उसके बदले जो payment देने के लिए आप तयार हो, उसे क्या बोलेंगे, purchase, तो सर यहाँ पे purchase consideration के दो-तिन option बोल देता हूँ, पहला option, पहला option, ये बोलता है, मैं आपको 6 लाक का, equity share capital दे दूँआ, दूसरा option, कहता है, मैं आपको 50,000, 10 रुपीज इच, equity share capital दे दूँआ, तीसरा option बनता है, मैं आपको 55,000, मैं आपको 55,000, 50 तो नहीं कहते, इसको 40,000 कर देते हैं, और इसको कर देते हैं, 45,000, 45,000, 10 रुपीज इच वाला, equity share, और साथ के साथ, 20,000 रुपे मैं दूँआ, आपको cash, यानि ये इसकी बाते हैं, जो बोल सकता है, बोल सकता है, भाईया, तु इतना पैसा ले ले, या फिर बोल सकता है, ये वाला पैसा ले ले, और बदले में मैं इसे क्या दूआ, equity share, अभी जितने भी equity share है, वो किस पे at perfect, case नमबर चार, देखो, इसके अंदर हम जितना भी करने वाले हैं ना, इससे बाहर examiner नहीं पूछेगा कभी भी, मैं सारे extra, extra, sub point करा देता हूँ, मैंने कहा, मैं आपको 50,000 equity share capital देने वाला हूँ, at 10% premium, ठीक है, तो भाईया, सबसे basic सी बात है, हम इसके business को खरीद रहें, तो पहला case, हम इसके business को खरीदने का मतलब सारा assets खरीदेंगे, तो सारा assets debit कर देंगे, यानि sir, building, building account, debit, debtor account, debtor account, debit, cash account, cash भी खरीद लेंगे, हाँ, furniture account, debit, bank भी खरीदने की चीज़ है, बिल्कुल वो भी ले लेंगे, bank account, debit, two, इसका liability भी लेंगे, creditor भी लेंगे, बदले में इसको purchase consideration देना है, तो या तो मैं यहां पर शर्व दिन यूज करूँगा vendor, या मैं यूज करूँगा purchase consideration, जिसको short form में हम PC भी बोल देते हैं, अब आप एक बात simple सी बात है, आपको जब किसी company को खरीदो गये ना, तो आपको तीन बाते हो सकती है, possible, या तो आपको होगा profit उस company को अपने सस्ते में खरीद लिया, या होगा ज़्यादा महंगा खरीद लिया company को, या no profit no loss, अगर किसी company को सस्ते में खरीदोगे तो जो profit होगा ना, उस profit को हम capital reserve मानेंगे, अगर उस company को हमने महंगे में खरीदा, तो क्यों खरीदा महंगे में, ताकि हम पता है उस company की value ज़्यादा है, तो उसको goodwill मानेंगे, और जब same rate पर खरीदेंगे तो कुछ नहीं मानेंगे, तो यहाँ पर हम देखते हैं sir, amount लिखके कितने हैं, पांच लाख, एक लाख, पचास अजार, तीन लाख, और पचास अजार, creditor पांच लाख, हमने बोला promise कि आपको 6 लाख का equity share देंगे, तो that is 6 लाख, अब आप ध्यान पूर्वक देखिए, एकदम ध्यान से देखिए, दोनों side match ही नहीं हो रहा, यानि sir, इसका balance ना, इधर 11 है और इधर 10 है, difference है ना, वो debit में निकल रहा है, तो जो difference होगा, हमने यानि महंगा खरीद लिया, तो क्या क्यों खरीदा होगा, goodwill account debit कर देंगे, और sir, कितने रुपे का, एक लाक रुपे का, अगली entry क्या करेंगे, vendor, या फिर PC, to equity share capital, that's it, खतम जी, खतम ये, पहला case complete, sir, being क्या लिखेंगे, being लिखेंगे, assets acquire, all assets and liability taken, यह रहेगा being, और इसमें share issue to vendor, किसी बच्चे को कोई समस्या, sir, cash bank का system समझ नहीं आया, भाई, इसके अंदर से बस हम मालिक को हटा देंगे, भाई, तू निकल जा, बाकी business मेरा है, तो पहले ये था PQR Limited में, और इसका bank खाता भी था PQR Limited में, अब इसके bank खाते पे नाम बदल के कर देंगे XYZ Limited, तो bank तो मेरा ही हो गया न, और उस cash पे भी पूरा-पूरा मेरा अधिकार हो जाएगा फिर, बच्चे कह रहे हैं, sir, 11,00, नहीं आएगा, टोटल कर ये 5, 6,00, और इधर का टूटल दस लाख नहीं है, क्या, छे, छे, साड़े छे, दस लाख, और इधर 11, इधर देखो ने, 11 आ रहा है, क्रेडिट, क्रेडिट 11, और इधर एक का कम पड़ गया, तो ये balancing figure है, चलिए, यहां तक समझ मैं आई बात, अगले point पर चले, point number two, अगर आप 40,000 share दे दो, तो क्या होगा, तो भाईया, 40,000 share दे के देख लेते हैं, case number two, अगर आपना 40,000 share देते हो न, एंट्री पता क्या होगा, पहले सारे assets और liability लेंगे, यानि सर ये वाली जो एंट्री है न, पहले ये वाली एंट्री तो करना ही पड़ेगा, ये एंट्री तो हर हाल में, हर हाल में करना पड़ेगा, आ जाए गई यहां? और भूआर क्यों सोुपरेगा येक करना है, जार भी बावाली थे एंट्री जुटे ओल्हरूरी और ये एंट्री एंट्री जोह दो हम शेकिते हैं警े करनाEM है तो करनान है यह की घश्री आपमाएबराट कर्वाबर येमेते ह। केस नंबर टू तो पहले तो जब एसेट्स खरीदा तो इसी वेल्यू पर खरीदेंगे अब जब टोटल करेंगे ना तो बस फरक इतना रहेगा इसको जो परचेस कंसिड्रेशन है वो कितना आजाएगा आपका फोर इंटू टैन यानी तो यहां पर पाया जाएगा कि यह दोनों डिफ्रेंस आ रहा है सर कहां डिफ्रेंस आ रहा है तो अब देखोगे इसका डिफ्रेंस जो है वो कहां गया क्रेडिट में तो जब क्रेडिट में डिफ्रेंस आएगा तो मैच कर देंगे किससे सर टू कैपिटल कैपिटल रिजर्व और यह लो आ गया एक लाख अगली एंट्री कि वेंडर टू एकुटी शेयर कैपिटल कितने का दिया यानि सर दूसरे एक्जामपल में मैंने इसको चार लाख में खरीद लिया और पांच लाख की कंपनिया देखी जाए तो सारे यह इसे दस का पांच का करजा भी पेड़ कर देंगा तो पांच की वर्थ रखता है लेकिन मैंने कितने का पेमिंट कर दिया श्रिफ क्यार लाग का तो इसका मतलब सर हमारा हो गया फाइदा और जो फाइदा होगा वह रेगुलर नेचर का नहीं है वह होगा इसलिए जाएगा क्यापिटल डुर्चम सर्वेंडर का वैल्ल्यू गीवन होगा organisा वल्रकल हमेंशा गीवन होगायः determ का value नहीं बता के number of Shears बना बता दिया तो आपको समझना होला है वेंडर का value हमेशा give-ण होगा वो समझना होगा यह चलिए case number 3 क precisely के सब्सक्रण करेंगे केस नम्बर 3 कैसे होगा देख लो कि यह कहता है कि हम देंगे आपको 45,000 शेयर और 20,000 नगद तो हिसाब किताब लगाएं तो 45,000 शेयर 10 रुपे का एक तो साड़े चार लाद और 20,000 नगद मतलब इसको पेमिंट पड़ेगा 4,70,000 तो सारे एसेट्स को खरीद लेते हैं सर कौन-कौन से एसेट्स खरीदोगे इसके सब कुछ नई खराब हो जाएगा सारे एसेट्स खरीद लेते हैं बिल्डिंग अकाउंट डेबट कैश अकाउंट डेबट डेटर अकाउंट डेबट परनीचर परनीचर अकाउंट डेबट बैंक अकाउंट डेबट तू क्रेडिटर और तू वेंडर और तू बस अमाउंट लिखो पांच लाख पचास अजार एक लाख तीन लाख और पचास अजार पांच लाख और वेंडर को वादा किया है कि मैं आपको दूंगा कितने चार लाख सतर हजार तो चार सतर कुछ बच्चों को confusion हो सकता है सर चार सतर कैसे आया कुछ बच्चों को परेशानी हो सकती है तो भाईया मैंने promise किया मैंने promise किया क्या promise किया कि मैं आपको 45,000 share दूँगा 10 वाले तो मतलब 4,50 के share हो गए और 20,000 नगत दूँगा तो that is 4,70 ही तो हो गए तो अब difference जो है अभी still credit में आ रहा है तो किस से match करेंगे capital reserve 30,000 किस से match कर देंगे capital reserve 30,000 अगली entry क्या करेंगे सर vendor account debit और 2 आ जाएगा एकुटी शेयर capital और तू कैश सर एकुटी शेयर capital में तो साड़े चार लाक ही जाएगा और यहां बीस अजार और यहां चार लाक लीजिए जी केस नमबर तीन भी डन केस नमबर चार कर लिया जाएगा केस नमबर चार थोड़ा ध्यान से नोट करना मिक्स हो सकता है केस नमबर चार चौथे केस में ये अब देखा जाएगा चौथा केस कहता है भाईया मैं तुझे पचास अजार एकुटी दूँगा दस परसेंट फ्रीमियम पे मतलब मैं तुझे पचास अजार एकुटी दूँगा दस परसेंट फ्रीमियम पे मतलब सीधी सीधी सी बात है तुझे 5,000,000,000 का समान दोंगा मैं तो यहां पर जो वेंडर में आ जाएगा वह आ जाएगा 5,000,000 यानि 50,000 का face value और 10% यानि 10,000 का यहां पर नंबर ने निकालना आपको प्रीमियम वाले केस में पुराने वाले में आपको निकालना पड़ेगा यहां तो देगी रखा है नंबर पहले सी दे रखा है अब यहां पर फरक देखोगे न तो debit में आएगा that is आप match करोगे आप चे बेसिक वाली एंट्री सार अगली एंट्री कौन सी होगी मैं यहां पर कर देता हूं कि वेंडर कि टू कि एकुटी शेयर कैपिटल टू कि सिक्यूरिटी प्रीमियम अमाउंट आ जाएगा यहां पर पांच-पचास कि पांच लाग और पचास हजार लीजिए जी लीजिए सर कैपिटल डिजर्व कैसे आ गया सर कैपिटल डिजर्व क्यों किया आप किसी कंपनी को सस्ते में खरीद होगे तो फाइदा हो गया और जो प्रॉफिट आपका रेगुलर रूटीन नेचर का नहीं होता उसको कैपिटल डिजर्व में ही डाला जाता है और जो बिजनस का प्रॉफिट होता है वहां लिखा ज मतलब सस्ते में खरीद लिए नमयने उस कंपनी को तो फाइदा होगे तो फाइदा कैपिटल डिजर्व में चला जाए है हमारे दो केश कहतम है दो केश कहतां सब कि यह लिजिए यह भी डंटिक मार दो अरे यह भी डण टिक मार दो प्रमोटर अंडर राइटर वाला यहीं करूंगा मैं जगह है तो यहीं कर लेते हैं कि यह आगे करें आगे करते हैं नहीं तो फिर ना बच्चों को नोटिंग करने में बड़ी समस्या आती है कि आज भाई पीडियफ आये था क्या नाम है अंडर राइटर समझते हैं बात को अंडर राइटर कौन होता है भाई साब अंडर राइटर कौन होता है अबना हमारे एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड और एक्स वाई जेड लिमिटेड ने डिसाइड किया के हम क्या करेंगे एश्यू करेंगे पांच लाक शेयर एट दी रेट टेन रुपीस इच मतलब सर रुपीस के टर्म्स में देखा जाए तो पचास लाक रुपे का हम क्या करेंगे शेयर इश्यू करेंगे और भाई ये कंपनी जो भी शेयर वगएरा इश्यू करती है वो किसके रूल और रेगुलेशन के हिसाब से करती है किसका रूल फॉलो करती है कंपनी एक्ट थर्टीन और कंपनी एक्ट टू थाउजन थर्टीन क्या कहता है कि मिनीमम सब्सक्रिप्शन आपका 90 पर्सेंट होना चाहिए सर 90 पर्सेंट मतलब आपका 50 लाख का आप इश्यू कर रहे हो तो इसका 90 पर्सेंट मतलब आपको 45 लाख रुपए तो हर हाल में पेचना ही बेचना है या 45 लाख रुपए हर हाल में रिसीव करना है कुछ भी हो जाए अगर आपने 44 लाख 99,9999 रुपए भी रिसीव किया तो आपकी कंपनी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि आप शियर को इश्यू करें यानि मिनीमम बाउंडेशन है अब भाई अगर नई कंपनी है तो कहां से बेचेगी कोई नई कंपनी आ जाए आपके सामने मान लेतने एक आगया बिल्लू लिमिटेड अब कहां से खरीदोगे उसके शियर पता ही निए भाई कौन से कंपनी नहीं है तो उसके कंपनी कभी बिकेंगे नहीं उसके शियर तो कंपनी आएगी फिर वापस चले जाएगी और ऐसे क्या करें बिल्लू लिमिटेड इस बार आई फिर बेची नहीं खरीदा लेकिन ऐसा तो नहीं है कि एक भी नहीं बिकेगा मान लेते हैं 50% सब्सक्राइब हुआ जिसमें मैंने भी पैसे लगाए कि कुछ दिनों बाद कंपनी का नोटिस्फिकेशन आता है कि हमारे 90% सब्सक्राइब ना होने की वजह से आपको शेयर नहीं दिये जा रहे हैं आपके पैसे वापसी कर रहे हैं मैंने बोला ओहो पैसे तो वापसी कर दिया ने उन्हें क्या करें फिर दुबारा एक सइला लिमिंटेट की है उसमें पैसा लगाया उसकंपनी का सब्सक्राइब हुआ जब सब्सक्राइब हुआ तो एक कुछ दिनों बाद फिर नोटिफिकेशन आया कि वह या इस सब्सक्राइब जा नहीं मिल सकते क्यूं बैंक से पैसे निकाल के उधर डालो उधर से इतने दिन बाद इधर आएगा तो मेरा ट्रस्ट लूज हो जाएगा तो इसके लिए लॉमेकर ने बोला कि भाया आपना कंपनी का अगर अंसबस्क्राइब होता है ना तो कंपनी आपका नुकसान नहीं है मार्किट में सभी कंपनी को नुकसान होगा क्योंकि एक कंपनी के उपर से भरुसा उठने का मतलब है सारी कंपनी से भरुसा उठ जाना है इसका भी क्या होगा नहीं होगा पता नहीं है तो बार बार यहीं हो रहा है तो इसके देख रेक के लिए हमारा आता है सेवी Security Exchange Board of India SEBI SEBI कहता है भाई ऐसे बार बार नहीं चलेगा ऐसे तो बदनामी हो रही है Company Act की भी बदनामी हो रही है उसने बोला के भाई तू ना एक ऐसा बंदा ले ले पकड़ ले एक ऐसा वेक्ति ले जो तेरे share को बिकवा दे तेरी तो हैसियत है नहीं तेरे को कोई जानता नहीं है कोई से नाम वाले कोई देख लिए यानि अब यह ऐसे वेक्ति को ढूंड़ेगा जो popular है market में उससे सब जानते हैं तो वो क्या करेगा बिकवा देगा सिंपल सी बात है आप product बनाओ बहुत अच्छी quality के कपड़ा बना लो आप कोई भी product बना लो नहीं बिकेगा लेकिन एक ऐसा बंदा पकड़ लो जिसकी market में पकड़ है सब को जानता हो एक दिन में खतम कर देगा सारा माला को तो ऐसे इसको बोला सेवी ने के भाई एक काम कर तू एक ऐसा वेक्ति पकड़ ले जो के तेरे share को बिकवाने में मदद कर ले तो जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है ना वो ऐसा परसन डूंडेगा तो ऐसा परसन में ना सबसे ज़्यादा जो परसन दिमाग वाला है वो है बैंक और भी होते हैं लेकिन सबसे में होता है बैंक बैंक के पास इतना सारा कस्टमर होता है हर कस्टमर को बोलेगा रहे इस कंपनी का शेयर लो बहुत उपर जाएगा मुनाफ़ा होगा इनका काम ही होता है लोगों को इन्वेस्मेंट से रिलेटेड इनफॉर्मिशन देना जब ऐसा होगा तो बैंक वाले शेयर को बिकवा देंगे इसके लेकिन बैंक वाला सर्त रखेंगे कंडिशन रखेंगे भाई मैं ऐसी क्यूं करूं क्यूं सरदर दिलू मैं तेरे शेयर बिकवाने के लिए मेरा क्या है ऐता आब कि यूँ मैं ऐसा करूं तो तो कंपनी को बदले में इसको देना पड़ेगा सर खमिशन और कमिशन जो देना पड़ेगा न वो देना पड़ेगा मैक्सिमिम्म पांच परसेंट से ज्जादा भी नहीं देना तो कम में बात्चित कर लो अगर share का case है debenture का case है तो धाई से ज़्यादा हो नहीं देना यह law में लिखा है यह है share पे अगर debenture का case होगा ना तो 2.5 से ज़्यादा नहीं देना यह law में है यानि आप 5% law में maximum लिखा है आप 4 में बात कर लो तीन में बन जाए बात आपकी, तो जो यह bank है, bank क्या करेगा बताओ, bank से डन हो गया, 5% commission की बात तैय हो गई, तो bank को जो commission मिलेगा न, तो अब इसके shares bank कितने बिकवाएगा, सब को बोल बोल के, बोल बोल के, कितने बिकवादेगा, पूरे 50 लाग, जब यह 50 लाग का बिकवादेगा, तो इसे 5% commission दे देंगे, that is, 50 लाग के उपर, 5% कितना होता है, हाँ, धाई लाग, धाई लाग, रुपए का bank को क्या दे देंगे, ले भाई, तू, commission ले ले, अगर bank वाला ना नहीं बिकवाएगा ना इसका share, तो bank वाले को खुदी खरीदना पड़ेगा, भाई, ऐसी कैसी guarantee, ऐसे तो कोई भी आ जाएगा, इदर उदर से, मैं बिकवार हो, मिर को दे commission, और last मैं बोले, बिकाई नहीं, यह तो share, कोई मतलब थोड़ी बनता है, तो जब इसको हम commission देने की guarantee देंगे ना, बैंक वाले को तब ही लिखवा लेंगे, भाई, अगर बेचना ही बेचना है, नहीं बिकेगा, तो तू मरेगा, तू देगा, सारे पैसे मेरे को तो 50 लाख रुपे, मैं तिरे को 5 लाख commission दूँगा, साड़े 47 लाख रुपे मैं तिरे से ले लूँगा, बात खतम, और मुझे नहीं पता, तू बेच, चाहें मत बेच, तो ये एक तरीके से, इस company के सारे shares को बिकवानी की जिम्मेदारी ले रहा है, जो किसी company के shares को बेचने की responsibility लेता है, उसी को बोला जाता है, underwriter, अब समझ म आया, underwriter, खोन होता है, जो किसी company के shares को बिकवानी की responsibility ले लेता है, उसको बोलते है, क्या, underwriter, तो सर, underwriter को क्या मिलता है, बदले में, ऐसा क्यूं करता है, उसे मिलता है, commission, अब commission दो तरीके से दिये जा सकते हैं, या तो पैसे में दे देंगे, या बोलेंगा, तिरको share ही दे देते हैं अपनी company का, वो depend situation पे, तो सर, underwriter का हो जाता है, commission, तो सर, underwriter को देना पड़ता है, क्या, सर, इंडिया में, बहुत सारे bank, ICICI bank, बहुत सारे bank के ये काम करती है, और वो इतनी बड़ी responsibility इसलिए भी ले लेती है, क्योंकि आपको पता है, उसके पास बड़ा सारा पैसा है, commission देना पड़ेगा, तो सबसे पहले उसे commission देना एंडर राइटर को तो due करेंगे, entry क्या होगा, underwriter, commission, account debit, खर्चा है भाई मेरे लिए, और two underwriter, sir, liability ये पैसा तो दोगे ना, तो इसलिए two underwriter, sir, कितना देना यही example, continue करते हैं, धाई लाग, तो यहाँ पे होगा being, underwriter, commission, due, समझें बात, underwriter, commission, due, अब payment कर देंगे, बोलेंगे, underwriter, two, equity, share, it may be at par, premium, और डिपैंड करेगा, premium यह होगा, तो नंबर निकाल लो गया, लो जी, underwriter का concept खत्म, अब last में एक entry करना चाते हो, पी एंडल में भेजने के लिए तो कर सकते हो, यह optional है, statement, profit and loss to, underwriter, commission, यह optional है, यह profit and loss में भेजने की है, यह being, under, underwriter, commission, transfer to P&L, और यह being, share, issue, to, to, underwriter, समझ में आई बाद, किसी को दिक्कत बताईए, फिर last concept पर चलेंगे, किसी को दिक्कत है, तो बताईए, last concept पर चलेंगे, promoter, मैंने देखो, सारे example करा दिया, अगर आप सही से question, सवाल को पढ़ेंगे, तो मतलब ही नहीं कि आपका सवाल रुख जाए, किसी को doubt, बताईए, साहब किसी को doubt, चली, आगे चलते हैं, clear है, चिन्टू, first case, समझा दो, अभी बता दिए, दुबारा, revision एक पर लेंगे, ने, quick revision, अगला point, सर, अगला point पे भी टिक मान लेते हैं, ये भी done, last point बच गया, पर मोटर, ये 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 ले क्या फागे, ऴूरी, क्या वे पूशाओ बता हैं, घगला दोरा सन